Hello learners, welcome to channel. अगर आप भी AKTU और उससे एफिलिएटेड कॉलेज में doctor APJ Abdul Kalam technical university Lucknow और उससे एफिलिएटेड कॉलेज में MBA, MCA, MTech, M pharma, MURP, M architecture, M planning या फिर एम डिज़ाइन कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको CUET PG का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा। इसके बाद फिर आप AKTU की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके डिफरेंट कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं उसमें या फिर उससे एफिलिएटेड कॉलेज में। तो हम यहाँ पे बात करेंगे कि किस कोर्स के लिए कौन सा आपको जो है पेपर कोड यानी टेस्ट पेपर सेलेक्ट करना होगा, CUET PG के एग्जामिनेशन में क्या एलिजिबिलिटी होगी और कौन सा पेपर पैटर्न होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि अगर आप एमबीए में एडमिशन चाहते हैं AKTU Lucknow में तो आपको COQP one two test paper यानी क्वेश्चन पेपर कोड आपको सिलेक्ट करना होगा, जिसका एग्जामिनेशन पैटर्न थ्री के अकॉर्डिंग होगा। हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, language comprehension, general knowledge, computer basics and logical reasoning से। क्लियर। तो यहाँ पर एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी की बात करें एमबीए में तो एक कैंडिडेट मस्ट है पास्ट विद और विदाउट ग्रेस, यानी ग्रेस मार्क्स के साथ पास हुए हों या फिर ना हुए हों। Bachelor degree course of three year minimum duration from any recognized Indian university और its equivalent recognized by AI securing minimum fifty percent in case of unreserved general और OBC and forty five percent in case of candidate belonging to SC ST category marks in aggregate. यानी कि आपने तीन साल का बैचलर डिग्री कोर्स किया हो या फिर कोई इक्विवेलेंट कोर्स किया हो 50% मार्क्स के साथ, और वहीं पे SC ST category है तो 45% मार्क्स के साथ आपने पास किया है, तो फिर आप जो है एमबीए कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, जिसके लिए आप CUET U PG का एग्जामिनेशन देकर जो है आप यहाँ पर काउंसलिंग करवा सकते हैं AKTU में। तो COQP one two का एग्जामिनेशन आपको देना होगा। नेक्स्ट कोर्स की बात करें तो MCA master in computer application. अगर आप एमसीए कोर्स में एडमिशन चाहते हैं तो आपको SCQP zero nine question paper code का एग्जामिनेशन आपको देना होगा, जिसका एग्जाम पैटर्न टू यानी कि पच्चीस जनरल नॉलेज से क्वेश्चन होंगे, वहीं पे seventy five domain specific knowledge questions वहाँ पे पूछे जाएंगे। तो इसमें एडमिशन के लिए आपने बीसीए या फिर बीएससी या फिर बीकॉम या फिर बीए किया हो थ्री इयर्स मिनिमम ड्यूरेशन का, और टेन प्लस टू लेवल पर मैथमेटिक्स आपने लिया हो या फिर ग्रेजुएशन लेवल पर आपने जो है मैथमेटिक्स सब्जेक्ट पढ़ा हो, तो फिर आप जो है एमसीए कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल होंगे। याद रहे कि यहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी में, वहीं पे एससी एसटी कैटेगरी है तो fifty five, forty five percent marks होने चाहिए। Clear. BCA, BSc, BCom, BA किया हो और टेन प्लस टू लेवल पर मैथमेटिक्स लिया हो या फिर ग्रेजुएशन लेवल में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट पढ़ा है, पचास परसेंट मार्क्स हैं, एससी एसटी केस में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स है, तो आप एमसीए कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। CUET PG में आपको S C Q P zero nine question paper code select करना होगा। वहीं पे नेक्स्ट कोर्स है एम फार्मेसी। अगर आप एम फार्मेसी कोर्स में एडमिशन चाहते हैं तो S C Q P twenty three paper code आपको सिलेक्ट करना होगा। पैटर्न टू के अकॉर्डिंग इसका एग्जामिनेशन होगा और यहाँ पर आपका जो मिनिमम एलिजिबिलिटी की बात करें तो बी फार्मेसी आपने जो है वहाँ पर कोर्स कंप्लीट कर लिया हो या फिर फाइनल ईयर में हो आप। मास्टर इन डिज़ाइन यानी एम डिज़ाइन कोर्स में एडमिशन चाहते हैं तो M T Q P zero five paper code आपको सिलेक्ट करना होगा। पेपर पैटर्न जो है इसका टू होगा, यानी 25 जनरल से क्वेश्चन होंगे और 75 डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज क्वेश्चन होंगे। BE BTech in any branch of engineering, B design, B architecture, B F A, B F A D with 60% marks और इक्विवेलेंट आपने कोर्स किया है तो फिर आप मास्टर इन डिज़ाइन कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। यानी कि आपने बी बी टेक किया हो किसी भी ब्रांच में, बी डिज़ाइन, बी आर्किटेक्चर या फिर बी एफ ए या फिर B F A D sixty percent marks के साथ किया है तो एम डिज़ाइन कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं। M T Q P zero five question paper code आपको सिलेक्ट करना होगा सी यू टी पी जी के एग्जामिनेशन में। वहीं पे अगर आप एम आर्किटेक्चर या फिर एम यू आर पी या फिर एम प्लानिंग में एडमिशन चाहते हैं तो S C Q P zero four paper code आपको सेलेक्ट करना होगा। पैटर्न टू के अकॉर्डिंग इसका एग्जामिनेशन होगा। बी आर्किटेक्चर इसके जो है मिनिमम एलिजिबिलिटी होगी एज पर दी जो मिनिमम परसेंटेज होगा वो एज पर सी ओ यानी कि काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के द्वारा जो मिनिमम परसेंटेज मेंशन किया है वो परसेंटेज आपको लेना होगा। वहीं पे एम डिज़ाइन कोर्स की बात करें तो S C Q P zero four paper code आपको सेलेक्ट करना होगा। पेपर पैटर्न का जो है वो सेकंड पैटर्न रहेगा, 25 जनरल अवेयरनेस से और 75 डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज क्वेश्चन होंगे। वहीं पे BE BTech in any branch of engineering, B design, B architecture, B F A या फिर आपने बी एफ ए डी किया है, 60% मार्क्स या फिर इक्विवेलेंट कोर्स किया है तो आप एम डिज़ाइन कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। देन हम बात कर लें एम टेक की, तो एम टेक के लिए अलग अलग ब्रांच के लिए अलग अलग जो है पेपर कोड आपको क्वेश्चन पेपर कोड सेलेक्ट करना होगा। M tech in civil engineering, geo technical and geo environmental engineering, structure engineering, construction technology and management, textile technology and textile chemistry में अगर आप एडमिशन चाहते हैं इन ब्रांचेस के लिए आपको C O Q P one two का एग्जामिनेशन देना होगा, जिसका पैटर्न थर्ड होगा, जहाँ पर हंड्रेड एम सी क्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, language comprehension, general knowledge, computer basic and logical reasoning से। बी ई बी टेक जो है आपने किया हो, जो मिनिमम परसेंटेज होता है ए आई सी टी द्वारा वो आपने हासिल किया है तो आप जो है यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं रेलेवेंट डिसिप्लिन में। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ध्यान से आप चेक कर लेंगे। देन अगर आप M tech in thermal engineering या फिर प्लास्टिक इंजीनियरिंग में करना चाहते हैं तो फिर M T Q P zero one paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न टू होगा, बी ई बी टेक आपने रेलेवेंट डिसिप्लिन में किया है तो आप जो है एलिजिबल होंगे। वहीं पे M tech in environmental engineering, environmentation technology, remote sensing and GIS, civil engineering, geo technical and geo environmental engineering, structural engineering, construction technology and management, in branches में अगर आप एम टेक करना चाहते हो तो M T Q P zero two आपको पेपर कोड सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड रहेगा और बी ई बी टेक में आपने जो है मिनिमम एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन होगी। M tech in biomedical engineering, digital communication, communication engineering, micro electronics engineering, electronics and communication engineering, V L S I design, in branches अगर आप एम टेक करना चाहते हो तो M T Q P zero five paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा और बी ई बी टेक जो है वो मिनिमम एलिजिबिलिटी होगी। वहीं पे M tech in food technology की बात करें तो M T Q P zero six paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा। यहाँ पर आपने बी ई बी टेक जो है अगर आपने किया है chemical technology, food technology, biotech, bioinformatics, biochemical, environmental engineering या फिर आपने एम एस सी किया है in chemistry, biotechnology, bioinformatics, microbiology या फिर बायोकेमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी से, तो आप जो है M tech in food technology में एडमिशन ले सकते हैं।
नेक्स्ट है MTech in computer aided design and manufacturing, production engineering या फिर automation and robotics engineering, mechatronics, manufacturing science and technology, thermal engineering या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग। इन ब्रांचेज में अगर आप एमटेक में एडमिशन चाहते हैं AKTU में तो M T Q P zero seven paper code आपको सिलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा, बी ई बी टेक होनी चाहिए। MTech in computer aided design and manufacturing, production engineering, plastic engineering, automation and robotics engineering, mechatronics, nano technology, manufacturing science and technology में एडमिशन चाहते हैं तो आपको M T Q P zero eight paper code जो है सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा इसका। Then MTech in electrical engineering, electric drive and control, power and control, power and energy system, power electronics and drives, power systems, energy science and technology, electrical and electronics engineering, electrical engineering. In branches में अगर आप एमटेक करना चाहते हैं तो आपको एम टी क्यू पी 10 जो है पेपर कोड आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा, B B tech in relevant discipline होना चाहिए। MTech in textile technology and textile chemistry की बात करें तो अगर आप टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी या फिर टेक्सटाइल केमिस्ट्री में एमटेक करना चाहते हो तो M T Q P eleven paper pattern paper code आपको सिलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा। बी ई बी टेक आपने in textile technology, textile chemistry, textile engineering, man made fibre technology, carpet engineering, carpet and textile technology, technical textile या फिर जूट एंड फाइबर टेक्नोलॉजी में किया है तो आप जो है M tech in textile technology या फिर टेक्सटाइल केमिस्ट्री में एडमिशन ले सकते हैं। M T Q P eleven paper code select करना होगा। वहीं पे M Tech in computer science and engineering, computer science and technology in cyber security, ICT या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेटा साइंस से आप एमटेक करना चाहते हैं तो S C Q P zero nine paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड होगा। B E B tech in computer science, information technology, C S C, C S and I T या फिर एम सी आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे M tech in environmental engineering या फिर इन्वायरमेंटेशन टेक्नोलॉजी या फिर remote sensing and G I S में एडमिशन चाहते हैं तो आपको S C Q P eleven का पेपर कोड आपको सेट करना होगा, पेपर पैटर्न सेटिंग सेकंड रहेगा। B E B tech in environmental engineering, civil engineering, mechanical, biotech, chemical engineering या फिर M S C in environmental science, biotechnology या फिर बायोकेमिस्ट्री या फिर केमिस्ट्री में आपने ग्रेजुएशन किया है तो फिर आप इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग या फिर इन्वायरमेंटेशन टेक्नोलॉजी में एडमिशन ले सकते हैं। वहीं पे रिमोट सेंसिंग एंड जीआईएस की बात करें तो बीई बीटेक आपने in civil, environment, computer science and engineering, information technology या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और एग्रीकल्चर में किया हो, या फिर आपने MSc in geography, geology, geo informatics, geomatics, environmental science, earth science, forestry, agriculture या सॉइल साइंस या फिर बॉटनी या फिर वाटर रिसोर्सेज में आपने एमएससी किया है तो फिर आप एडमिशन ले सकते हैं MTech in remote sensing and GIS के लिए, तो जिसमें S C Q P eleven paper code आपको सिलेक्ट करना होगा। वहीं पे M tech in food technology की बात करें तो S C Q P twelve P A paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न सेकंड रहेगा। B E B tech in chemical technology, food technology, biotech informatics, biochemical, environmental engineering या फिर एमएससी किया हो आपने इन केमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी, बायोइन्फॉर्मेटिक्स, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री या फिर बॉटनी या फिर जूलॉजी में, तो आप जो है M tech in food technology course में एडमिशन ले सकते हैं। S C Q P twelve paper code आपको सेलेक्ट करना होगा, पेपर पैटर्न इसका सेकंड रहेगा।
वहीं पे एम टेक इन बायोटेक्नोलॉजी या फिर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन चाहते हैं तो S C Q P seventeen paper code आपको सिलेक्ट करना होगा, जिसका पेपर पैटर्न सेकंड रहेगा। B E B tech in biotech, biotech engineering, bioinformatics, chemical engineering या फिर केमिकल टेक्नोलॉजी में आपने बी ई बी टेक किया है तो आप जो है बायोटेक्नोलॉजी में एडमिशन ले सकते हैं। वहीं पे बायोमेडिकल इंजीनियरिंग की एलिजिबिलिटी की बात करें तो B E B tech in electronics and communication engineering, electronics engineering, instrumentation and control engineering, electrical and electronics engineering या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंट या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग में आपने बी बी या फिर बी टेक किया है तो आप बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एस सी क्यू पी पे सेवनटीन पेपर कोड आपको सिलेक्ट करना होगा। तो ये जो है डिफरेंट कोर्सेज थे M B A, M C A, M tech, M U R P, M design, M planning, जिसमें आप सी यू टी पी जी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देकर एडमिशन पा सकते हैं ए के टी यू के लखनऊ में और उससे एफिलिएटेड कॉलेज में। Wish you all the best, keep watching.